नमस्ते, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel gravity of knowledge पर। दुनिया में ऐसी कई खतरनाक झीलें हैं जिनके रहस्य को आज तक कोई सुलझा नहीं पाया है। कुछ इसी तरह की झीलों के बारे में आज ke video में हम बात करेंगे। बात करेंगे netron jheel की, जो कि उत्तरी तंजानिया में है। ऐसा माना जाता है कि इस झील के पानी को जो भी छूता है वो पत्थर का बन जाता है। इस झील के आसपास कई पशु पक्षियों की पत्थरों की मूर्तियां मौजूद है। netron jheel से दूर दूर तक कोई भी आबादी नहीं है। इस झील के आसपास पत्थर के जानवर और पक्षियों की मूर्तियां पड़ी है, जिसे देखकर झील के जादुई होने की बात सच भी लगती है। लेकिन इन सब के पीछे एक वैज्ञानिक कारण है। यह netron jheel एक अल्कलाइन झील है, जहाँ के पानी में सोडियम कार्बोनेट की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। पानी में अल्कलाइन की मात्रा और अमोनिया की मात्रा एक समान है। ये सब कुछ ठीक वैसा ही होता है जिस तरीके से कि इजिप्ट में लोग मम्मी को सुरक्षित रखने के लिए करते थे। हालांकि netron jheel ही दुनिया में अकेली ऐसी नहीं है जिसमें खतरनाक रासायनिक तत्व पाए जाते हैं। अफ्रीकी देश कांगो की कीवू झील दुनिया के सबसे खतरनाक झीलों में से एक है। इसे विस्फोटक झील के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ के पानी में कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन गैस मौजूद है। कहा जाता है कि इस झील के पास अगर हल्का सा भी भूकंप आ जाए तो झील में एक बड़ा सा विस्फोट हो जाएगा। उत्तरी अमेरिकी महाद्वीप के कैरेबियन क्षेत्र में स्थित एक देश है डोमिनिका, जहां एक उबलती हुई झील है। इस झील के पास जाना मौत को निमंत्रित करने के समान है। दरअसल इस पानी का तापमान बयानवे डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है, जिसकी वजह इस झील के पास एक ज्वालामुखी का होना है जो पानी को हमेशा गर्म रखता है। डोमिनिका दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी उबलती हुई झील है। दुनिया की सबसे बड़ी frying pan jheel है, जो कि न्यूजीलैंड के रोटरुआ के पास बाईमुगु घाटी में स्थित है। यह झील ज्वालामुखी क्रेटर के हिस्से में लगभग अड़तीस हजार वर्ग मीटर के एरिया को कवर करती है। इस झील की औसतन गहराई 5.5 मीटर है, लेकिन कहीं-कहीं पर यह 18.3 मीटर तक गहरी हो जाती है। अब बात करते हैं अगली झील की, जो कि इंडोनेशिया की झील kawah ijen lake है, जो कि दुनिया की सबसे ज़्यादा अम्लीय झील है। इस झील के पानी का तापमान लगभग 200 डिग्री सेंटीग्रेड तक बना रहता है, जिस कारण यह हमेशा उबलती हुई प्रतीत होती है। लेकिन इस झील का रंग रहस्यमयी है, जिसका पानी रात में फिरोजी पत्थर की तरह चमकता है। दुनिया की कुल एक्टिव 75% ज्वालामुखी इंडोनेशिया में ही है, जिनमें से एक ज्वालामुखी का नाम कावाह इजेन है। इसी के नाम पर इस झील का नाम kawah ijen lake पड़ा है। अब बात करेंगे एक ऐसी झील की जो अचानक से रातों रात अस्तित्व में आई, जो उत्तरी अफ्रीका के रेगिस्तानी इलाके ट्यूनिशिया में gafsa beach के नाम से जानी जाती है। दरअसल 2014 के अगस्त से यह अस्तित्व में है। ऐसा माना जाता है कि इसका निर्माण भूकंप के द्वारा हुआ होगा, जिसमें लाखों क्यूबिक मीटर पानी सतह पर आ गया। लगभग एक हेक्टेयर क्षेत्रफल वाली यह झील 10 से 18 मीटर तक गहरी है। फॉस्फेट की मात्रा अधिक होने के कारण इस झील में तैराकी करना तो थोड़ा मुश्किल होता है। अस्तित्व में आने के बाद से इस झील का नीलापन बदलकर हरा हो गया और अब ये झील दुनिया के अजूबों में शामिल होने के साथ ही एक खूबसूरत टूरिस्ट स्पॉट बन चुकी है। अब बात करेंगे हमारे भारत की रहस्यमय झील की, जो कि हिमालय पर लगभग पाँच मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह roopkund jheel है जो कि भारत के उत्तराखंड राज्य के चमोली जिले में स्थित है। सबसे पहले इन्हें 1942 में ब्रिटिश फॉरेस्ट गार्ड ने देखा था। पहले माना जाता था कि ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय के जापानी सैनिकों के कंकाल होंगे, लेकिन एकत्रित किए गए सैंपलों की कार्बन डेटिंग से पता चला कि ये बारहवीं से पंद्रहवीं सदी के बीच के हैं। 2004 में भारतीय और यूरोपीय वैज्ञानिकों के एक दल ने उस स्थान का फिर से निरीक्षण किया और यह निष्कर्ष निकाला कि ये नरकंकाल 850वीं सदी के आसपास के हैं। क्रिकेट के बॉल जितने बड़े ओलावृष्टि के कारण और हिमालय पर कोई आश्रय न मिलने के कारण ये पूरा समूह मारा गया होगा। यहाँ 500 से अधिक लोगों के नरकंकाल मौजूद है। तो इस तरह आज के video में हमने दुनिया की विभिन्न रहस्यमय झीलों के बारे में विस्तार से जाना। आपको ये video कैसा लगा comment करके जरूर बताइए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए thank you for watching.